हेलो दोस्तों आज हम बनाएंगे वेइंग मशीन बैलन्स के इस रियल जूस के खाली पैकट के साथ तो हमें पहले इसे कट कर लेना है दो साइड में एक्विली हम कट कर लेंगे इस तरह मैंने दो पीसिस घाट नहीं है दोनों कॉर्नर के और अगला स्ट्र-फैफरेंच के हम इसमें दागा ढालेंगे उसके लिए harus वोगी सुई और थोड़ा सा में दागा चाहिए और सुई की हेल्प के साथ हम इसके लिए हलका सा एक हॉल कर लेंगे उसके बाद हम दागा निकाल देंगे और अब दूसरी ही साइड पर हम जो दागा भी उसके अंदर ही है इस बॉक्स के अंदर है दूसरी साइड पर भी हम इसी तरह हॉल कर लेंगे और इस तरह हमें इन चारों कॉर्णर पर एक एक बार इस तरह हॉल करके यह दागा इसके हर पार जो है वो निकालना होगा और देखिए और जो इसका एंड पॉइंट है इसे हम फोड़ा सा इक्वल करके बरापर कर लेंगे तांकि यह लेफ्ट राइट बूव ना हो इक्वली हम कर लेंगे और यही पोजिशन हमें फ्रेंड्स जो इसका दूसरे वाला कोर्नर है वहां जो है निकाल लेंगे और हमारे फिर यह चारो जो साइड पे है दागा अच्छे से लग जाएगा और हम इसे सेंटर में रखते फिर इजली टाइट कर देंगे अफेंड्स आप वीडियो को लाइक कीजिएगा शेर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जूरू कीजिए देखें दोस्तों चारो साइड पे अब यह दागा जो है वह इसके अंदर निकल गया निकल गया और हम सेंटर पोजिशन में रखते अब इन चारो जो त्रेट है चारो धागे हैं इसे मैं यहां पर अच्छे से टाइग कर दोंगा एक्स्टा दागा हम इसके यहां से कट कर देना है और अब हम यहां पर इसे अच्छे से टाइग कर देंगे वो देखें दोस्तों अब ये ये वेली हो गया पहला पाट कोई तरहां दुस्रे वाला स्ट था धांड बान क्रैंगे और हम चाहिए होगा दोस्तों एक आप कोई भीस्ष्रो ले सकते हैं बैसली बैसला मै इस अच्छे से धागे के साथ है। या फिर आप चाहे थो सैलोट्ट लगा के इनी से यहां पे供 टाइच कर सकते हैं। । और मैं इसे यहां पे कर रहा हूं बाढ़ रहा हूं दागे के साथ। दो तिरर वार आप धागे को इसके ओपर से गुमाईए। और अच्छे से इसके उपर tightly काट मार दिए अब देखें कोर्णर हमारा यहां पर अटेच हो गया है और इसी तरह हमने जो दूसरे बाला पार्ट है वह भी यहां पर हम धागे के साथ इस स्टिक के उपर अटेच कर देंगे तो इस तरह हमारे दोनों ही कोर्णर जो है वह इस हो जो नाकब है उसे कऊ से टाई करेंगे एच्छ सबागा सेंटर में बांड़नां अब स्पाई दो क्या Hmm अगर अगर कोरकलम निक भी अथि सब्सक्राइब भी और सब्सक्राइब आ ई